जी हाँ दोस्तों, आपने ठीक पढ़ा, आरसीएम का आटा शुगर फ्री आटा है। वो कैसे है इसका प्रूफ मैं आपको आगे वीडियो में दूंगी, लेकिन उससे पहले ज़रा सोचिए दोस्तों, जो व्यक्ति पहले से ही शुगर का पेशेंट हो उसके लिए आम आटा कितना हानिकारक हो सकता है। और दुर्भाग्य से इस जानकारी का अभाव लगभग 95% लोगों में होता है। तभी तो ज़्यादातर लोग पूरी ज़िंदगी अपनी शुगर को कंट्रोल नहीं कर पाते, सिर्फ दुखदाई दवाइयों के सहारे अपने जीवन को और दुखदाई बना लेते हैं। उनको पता ही नहीं होता कि आटा भी शुगर फ्री होता है। वह तो बस इस बात पर सीना चौड़ा करते हैं कि हमारा आटा अपने खुद के खेत का आटा है और खुद गेहूँ लेकर पिसवाया हुआ है। आप इस बात को अच्छे से समझ ले दोस्तों कि आरसीएम का मकसद सबसे पहले आप और आपके परिवार के स्वास्थ्य रक्षा करना है। पैसा तो आरसीएम बिजनेस में बाद की बात है। और एक बात का हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, क्वालिटी को क्वालिटी से कंपेयर करना, ना कि रेट से। आशीर्वाद आटे में कैल्शियम और आयरन बिल्कुल भी मेंशन नहीं है, जबकि आरसीएम के आटे में कैल्शियम और आयरन मेंशन है। आरसीएम का आटा शुगर फ्री आटा है, इसलिए इसकी क्वालिटी को बाज़ार के शुगर फ्री आटे से और दोनों आटों की न्यूट्रिशन वैल्यू से ही कंपेयर किया जाना चाहिए। यहाँ पर मैं दो आटों की न्यूट्रिशन वैल्यू को कंपेयर करने वाली हूँ। एक तो है मार्केट का फेमस ब्रांड आशीर्वाद आटा, जो कि ये क्लेम करता है कि शुगर रिलीज कंट्रोल आटा है ये। दूसरा है हमारा आरसीएम का ध्रुवन आटा। यहाँ पर लेफ्ट में है आशीर्वाद आटे की न्यूट्रिशन वैल्यू का चार्ट और राइट में है आरसीएम ध्रुवन आटे का न्यूट्रिशन वैल्यू का चार्ट। अब आप इसमें देख सकते हैं, इसमें फ़ैट है 2.0 ग्राम, ये है आशीर्वाद आटे में, और आरसीएम के आटे में फ़ैट बिल्कुल भी नहीं है। इसमें आयरन और कैल्शियम भी है, आशीर्वाद आटे में वो भी नहीं है। दूसरा इसमें बोलते हैं शुगर रिलीज़ करता है, मुझे तो इसमें शुगर जो शो कर रहा है 4.3 ग्राम शुगर शो कर रहा है आशीर्वाद आटे में, और आरसीएम में शुगर शो कर रहा है 0 ग्राम। तो अब आप खुद ही कंपेयर कर लीजिए कि कौन सा आटा शुगर फ्री है। ये शुगर फ्री क्लेम करता है, पर मुझे नहीं लगता कि आटा आशीर्वाद आटा पूरी तरह से शुगर फ्री है। ये यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है, जो समझदार लोग होंगे वो अपनी आंखों से साफ-साफ समझ जाएंगे देखकर ये सब।